ओम स्यांति ओम स्यांति ओम स्यांति ओम स्यांति ओम स्यांति जब से कोई भी आत्मा बाबा के पास आती है, उसका बच्चा बनती है, उसे बाबा का ये सुन्दर बोल सुनने में आता है मीठे बच्चे, वो आत्मा सत्य रहा को पाकर संतुस्थ हो जाती है उसे लगता है कि जनम जनम की उसकी खोज पूरी हो गई है जो कुछ उसे पाना था जिसके लिए उसने भक्ती की थी जो जीवन का अंतिम लक्स था वो उसे मिल गया भगवान को पाकर उससे सत्य ज्यान को पाकर आत्मा संपूर्ण रूप से प्रसन और संतुस्त हो जाती है यह अनुभवलग भग सभी ब्रह्मनों का है बहुत थोड़े हैं जिनको खुस होने में देर लगती है पर जो आत्माय आते ही प्रभु प्राप्ती से आनंदी थो थी जिनके जीवन में संतुस्ता का सबसे बड़ा खजाना समा गया वे सच्मुच परम सोभागिसाली हैं लेकिन कईयों को ऐसा होता है कुछ समय के बाद असंतोस उभडने लगता है खुसी नस्ठ होने लगती है पुर्शार्थ की स्पीड धीमी पढ़ने लगती है को भूलना परचिंतन और परदर्शन में लग जाना यदि मनुस अपनी प्राप्तियों की खुमारी में रहे यदि उसे अपना लख्ष सदा याद रहे तो उसकी खुसी उसकी पुर्शार्थ की स्पीड कभी खतम नहीं हो सकती है हम अपने लख्ष को इतना महान बना लें कि व्यार्थ के लिए हमारे पास समय ही न बचे करें रिवाईज आप अपने लख्ष को लख्ष बहुत बड़ी चीज है लख्ष के बिना जो जीवन जीते हैं उनकी स्पेड तो चीटी की ही होती है एक महान लख्ष मन उसके जीवन में उमंगुच सहा भरता है तो आईए हम स्वयम को बापसमान संतुस्ट मनिया बनाएं जिनके प्रकास से सारे संसार का अंधकार दूर हो जाए हर हाल में संतुस्ट विशेश रूप से दूसरों के व्यभार में संतुस्ट भगवान को पाकर उससे संतुस्ट उसके प्यार से संतुस्ट उसकी पालना से संतुस्ट उसके ज्यान से संतुस्ट जो उसका हमलोकिक अव्यत पाठ देखते हैं उससे संपोन रूप से संतुस्ट और सर्व खजाने पाकर संतुस्ट सची संतुस्ता तो वास्तों में सर्व खजाने प्राप्ति के बाद ही होती है एक है जो कुछ हमारे पास है उसमें हम त्रप्त रहें वो बहुत सुंदर बात है लेकिन हमारी वो संतुषता जिसको संपूर्णता कहा जाता है, वो तब आती है, जब संपूर्ण इस वरिये खजानों से हम सुसजित हो जाएं, और वो है ज्ञान का खजाना, गुनों का, सक्तियों का, कुशी का, समय का, संकल्पों का, दुआओं का, पवितर्ता का, और पु जनम का भाग्य बनता है, जिसने इस समय, ये खजाने जितने प्राप्त किये, वो उतना ही स्रेष्ट भाग्य का अधिकारी होगा, तो आईए हम सभी स्वयम को त्रपत आत्मा बनाएं, सर्व खजानों से भरपूर करें, व्यार्थ में समय गमाने का समय नहीं है, आज सारा दिन, हम एक बहुत सुक्स मभ्यास करेंगे, मैं आत्मा सुक्स्वरूप हूँ, सुक मेरी नेचर है, फिल करें इसको बार बार याद करें, मैं आत्मा हूँ, चमकता सितारा हूँ और बहुत सुखी हूँ, अपने अंदर आज सो बार संकल भर दें, मैं बहुत सुखी हूँ मैं भगवान की संतान बहुत सुखी हूँ मैं सुख सागर की संतान इस वरिये सुखों से भरपूर हूँ यदि भगवान की संतान ही सुखी नहीं होंगे तो भला संसार में और कौन सुखी होगा इस सुख के फिलिंग से जनम जनम के दुखों की लहर उनकी च्छाया स्वतही समथ हो जाएगी और फिर अभ्यास करेंगे साथ में उपर से बाबा की किर्णों का फाउंटेन मेरे उपर निरंतर पर रहा है इस सारा दिन अतिंद्रिय सुखों की अनुभूती होगी और छोटी मोटी बातों के प्रभाव से हम सदा के लिए मुक्त हो जाएंगे ओम तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स ओम चांती